हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग, अ, अ, क्लास सिक्स का सेफ्टी शेप्स का जो है क्वेश्चन आंसर बच गया था, तो उसी का जो है आज हम लोग क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं और इसके आंसर को देखेंगे। मुझे लगा था कि मैंने जो है क्लास, अ, सिक्स का जो लेसन नंबर ट्वेल्व है, जिस लेसन का नाम सेफ्टी शेप्स है, उसका मैंने क्वेश्चन आंसर अपलोड कर दिया है, पर बाद में मुझे पता चला कि, आ, उसकी जो क्वेश्चन आंसर है वो अधूरी है। तो <clears throat> आज हम लोग वो पढ़ने वाले हैं और उसके क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो फ्रेंड्स, जो सबसे पहले, पहली जो क्वेश्चन है वो ये है कि what kind of a boy was Kunal. Kunal किस तरह का लड़का था, कुणाल किस प्रकार का लड़का था। एक बार मैं फिर से बता दूं कि what kind of a boy was Kunal, Kunal किस तरह का लड़का था। काइंड का मतलब होता है प्रकार। तो आगे देखिए, जो उसका आंसर है वो ये है कि कुणाल, आप सभी लोग जानते हैं कि कुणाल जो था वो केयरलेस बॉय था। तो ये देखिए, Kunal was a careless boy, ठीक ना, कुणाल लापरवाह लड़का था, ठीक। तो आप तो देख सकते हैं जो आंसर है वो हमारा ये है, ए नंबर ए का जो है वो आंसर है कि Kunal was a careless boy, ठीक ना। अब चलिए जो सेकंड क्वेश्चन है, यानी कुणाल लापरवाह लड़का था, जो सेकंड क्वेश्चन है वो क्या है वो भी चलिए देख लेते हैं। तो कुणाल के बाद जो दूसरा क्वेश्चन है, सेकंड नंबर वाला क्वेश्चन है, वो ये है कि why did Kunal need a pen, ठीक, कुणाल को पेन की आवश्यकता क्यों थी। Why did Kunal need a pen, Kunal को पेन की आवश्यकता क्यों थी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हालांकि बुक मेरे पास है नहीं, बुक मैंने जिससे लिया था उसको मैंने दे दिया है, इसलिए मुझे जो है इस पेज पर ही आप लोगों को मैं बताना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आंसर है वो ये है कि he needed, he needed the pen, उसे पेन की आवश्यकता थी, टू the right, लिखने के लिए, his English test, अपनी अंग्रेजी, अंग्रेजी की परीक्षा को, अंग्रेजी की परीक्षा या टेस्ट को लिखने के लिए उसे अपनी पेन की आवश्यकता थी। <clears throat> तो ही नीडेड पेन, ठीक ना, यहाँ देखिए he needed pen, the pen to write his English test, ठीक। अब चलिए जो इसके बाद वाली जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। तो जो उसके बाद की जो क्वेश्चन है वो ये है कि <clears throat> देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ से है, आप लोग अपने बुक में भी मिलाते रहिएगा। मैंने जो है जो क्वेश्चन है उसी का जो है क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है, हो सकता है बाय the way कोई मिस्टेक हो गया हो। जो <clears throat> जो अगली क्वेश्चन है वो ये है कि why it is dangerous why it is dangerous to catch a running bus चलती हुई बस को रनिंग बस को, चलती हुई बस को पकड़ना यानी कैच करना क्यों खतरनाक है? चलती हुई बस को पकड़ना क्यों खतरनाक है? तो चलिए देखते हैं कि चलती हुई बस को पकड़ना क्यों खतरनाक है। तो यहाँ पर देखिए because in case क्योंकि इस केस में एक्सीडेंट हैपन सून एक्सीडेंट जो होता है वो जल्दी हो जाता है। सो, इसलिए it is dangerous यह खतरनाक है try to catch running bus दौड़ करके यह खतरनाक है चलती हुई बस को पकड़ना, ठीक ना? तो इस केस में एक्सीडेंट जो है जल्दी हो जाता है तो इसलिए हमें जो है चलती हुई ट्रेन को पकड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हालाँकि अगर आप आ, आप लोग अगर चाहते हैं बता दूँ फ्रेंड्स कि अगर आप लोग चाहते हैं कि थोड़ा और शॉर्ट लिखा जाए और थोड़ा सा छोटा लिखा जाए तो आप लोग लिख सकते हैं और वो ये आप लोग लिख सकते हैं। ट्राई टू यहाँ पर देखिए try to catch running bus ठीक ना? अगर आप लोग दूसरे तरीके का आंसर लिखना चाहें तो ये आप लोग लिख सकते हैं try to catch running bus okay ये आप लोग यहाँ से जब यहाँ तक लिख लेंगे तो try to running running bus we can injure ठीक ना? चलती हुई बस को पकड़ने में हम जो है इंजर हो सकते हैं, घायल हो सकते हैं, ठीक ना? तो यहाँ पर जगह नहीं है, नहीं तो मैं बता देता। चलिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और वो समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, एक और मैं बात बता दूँ, ये जो क्वेश्चन नंबर सी का आंसर लिखा गया है, आप लोग इसको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। एक ही तरीका नहीं है, दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। अब देखिए, जो क्वेश्चन नंबर डी है वो ये है कि why did Kunal jump off the bus Kunal bus में से क्यों कूद गया? ऐसा क्या हुआ कि कुणाल जो है अचानक बस में से कूदने का प्लान बना लिया और कूद भी गया? तो चलिए देखते हैं कि क्या हुआ। तो जो आंसर है वो ये है कि he found sorry he found that he was in wrong bus ठीक? उसने देखा कि वह जो है एक गलत बस में चढ़ गया है। सो ही जंप ये यहाँ पर जे यू एम पी है, ठीक ना? गलती से।
तो he found sorry he found that he was in a wrong bus उसने देखा कि वह एक गल, गलत बस में चढ़ गया है so he jump off the bus ठीक ना? यहाँ पर जंप है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है कि how did woman help the Kunal उस औरत ने कुणाल की कैसे मदद की? तो चलिए देखते हैं कि उस औरत ने कुणाल की कैसे मदद की। तो she took him in hospital वह जो है उसको हॉस्पिटल ले गई। And this way that all that woman help the Kunal ठीक ना? चाहे तो हम लोग वो भी लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर she took him in the hospital ठीक ना? वह उसे जो है हॉस्पिटल ले गई। आगे आप लोग अगर लिखना चाहें तो आप लोग ये लिख सकते हैं एंड this way ठीक ना? यहाँ पर मैं बता दूँ कि and this way that woman help the Kunal ठीक है? हेल्प the Kunal यहाँ पर से आप लोग लिख सकते हैं। इसके आगे, ठीक ना? अगर आप लोग लिखना चाहें तो। चलिए, अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? और वो ये है कि what lesson did you Kunal lesson sorry what lesson did Kunal learn Kunal ने किस तरह की सीख को जो है सीखी? तो उसका आंसर जो है वो यहाँ पर ये है कि Kunal learn that he should not walk on the road Kunal ने सीखा कि उसे जो है रोड पर नहीं घूमना चाहिए। He should not jump off jump off on running bus उसे जो है रनिंग बस से भी कूदना नहीं चाहिए। एंड ई टी सी इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें उसने सीखी जिसको हम लोग इसमें लिख नहीं सकते हैं, ठीक ना? तो कुणाल ने तो वैसे कई सारी चीज़ें सीखी, पर हम लोगों ने उसको शॉर्ट उस आंसर को शॉर्ट बनाने की कोशिश की है और वह यहाँ से जो है, यहाँ तक हम हम लोग जो लिखे हैं वो हो जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो बुक में से उसमें कुछ काफ़ी बाकायदा बड़ा बताया गया है, जो पोएम के थ्रू उसकी मैम जो है जो वुमेन है वो उसको बता रही कि हमें रोड पर नहीं कभी घूमना चाहिए, नहीं कभी खेलना चाहिए, तो उस हिसाब से आप अपने अनुमान के हिसाब से बना सकते हैं। तो अब यहाँ पर कोई इसमें बचा है नहीं, वर्ड पावर आप लोगों को दिखाई देते हैं, वर्ड पावर में कुछ है नहीं और लैंग्वेज प्रैक्टिस में भी कुछ है नहीं। तो I hope कि ये जो लेसन ट्वेल्व था सेफ्टी एंड शेप्स, ये क्लास सिक्स का न्यू बुक का जो था वो आप लोगों को समझ में आया होगा। और इससे पहले मैं एक और बात बता दूं फ्रेंड्स की अगर आप लोगों ने क्लास सिक्स के rainbow class new class six की जो रेनबो क्लास न्यू बुक है, सॉरी मैं बोलने में मिस्टेक कर दे रहा हूँ, क्लास सिक्स की रेनबो की जो न्यू बुक है, उसका मैंने सभी लेसनों का जो है हिंदी अनुवाद और उनके क्वेश्चन आंसर को अपलोड कर दिया है और अब तक आप लोगों ने उन्हें नहीं देखा और अगर आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के रेनबो क्लास सिक्स की न्यू बुक पर आप क्लिक करेंगे और वहाँ से जो है आपको वो सारी वीडियो मिल जाएंगी। अब मैं अब इसके बाद सभी क्लास सेवन के सभी लेसनों का जो है हिंदी अनुवाद बताऊंगा और मैंने ऑलरेडी कई वीडियोस को जो है अपलोड कर दिया है और मैंने उनका क्वेश्चन आंसर भी अपलोड कर दिया है और क्वेश्चन आंसर बाकी जितने बचे हैं मैं उनका बताऊंगा और जितने हिंदी अनुवाद हैं उनका भी मैं बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो आप लोग को कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही इसमें कोई भी कमी हो तो आप हमें निस्संदेह आप हमें कमेंट कर सकते हैं और आप हमारी कमियों को बता सकते हैं। Thank you for watching.